दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम इस साल का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, न्यूजीलैंड के खिलाफ एक अहम मुकाबले के लिए भारतीय टीम पूरी तरीके से तैयार नजर आ रही है, लेकिन इस मुकाबले से पहले भारत के दिग्गज खिलाड़ी वीरेंद्र Sehwag ने भारतीय टीम को सुझाव में बताया कि वो किन ग्यारह खिलाड़ियों को न्यूजीलैंड की टीम को हराते हुए देखना चाहते हैं, जिसमें एक से बढ़कर एक खिलाड़ी भारतीय टीम में मौजूद है। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको कौन सी होगी भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन वीरेंद्र Sehwag के अनुसार। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, rohit Sharma और के राहुल में से कौन बेहतरीन सलामी बल्लेबाज है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि पाकिस्तान से मिली शर्मनाक हार के बाद भारतीय टीम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वापसी करने के लिए काफी उत्सुक दिख रही है। टीम इंडिया ने इस मुकाबले से पहले काफी कड़ा अभ्यास किया है और मैच के लिए सभी खिलाड़ी बिल्कुल फिट हैं और खेलने के लिए तैयार दिख रहे हैं। दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड के बीच के मुकाबले की अहमियत इसी बात से पता चल सकता है कि ये मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए करो या मरो का मुकाबला बन चुका है, क्योंकि दोस्तों इस मुकाबले में चूकने के बाद दोनों ही टीमों के लिए वापसी करने के दरवाजे बंद हो जाएंगे। इकतीस अक्टूबर को भारत और न्यूजीलैंड की टीमें dubai international stadium में इस टूर्नामेंट का सबसे बड़ा मुकाबला खेलने जा रही हैं और इस मुकाबले में जीत मतलब सेमीफाइनल के लिए अपनी उम्मीदों को जिंदा रखना होगा। इसलिए दोस्तों, भारतीय टीम पाकिस्तान के खिलाफ की गई गलतियों से सबक लेकर न्यूजीलैंड की टीम को चारों खाने चित्त करना चाहेगी। लेकिन दोस्तों, क्या इतना आसान होने वाला है ये? क्योंकि न्यूजीलैंड के खिलाफ भारत का इतिहास काफी खराब रहा है। दोस्तों, न्यूजीलैंड की टीम ने आईसीसी टूर्नामेंट में भारत को हमेशा तंग किया है और अब तक team India ICC T twenty world cup में न्यूजीलैंड से पार नहीं पा सकी है। दोस्तों, बड़ी टीमों को चित करने वाली भारतीय टीम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड से एक मैच भी जीतने में कामयाब नहीं हुई है और ऐसे में इकतीस अक्टूबर को करो या मरो के मुकाबले में टीम इंडिया को नया इतिहास लिखना ही होगा और अगर ऐसा नहीं हुआ दोस्तों तो भारतीय टीम के लिए सेमीफाइनल की राह काफी मुश्किल हो जाएगी। इसलिए दोस्तों, इस अहम मुकाबले के लिए भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन चुनना बेहद ही कठिन कार्य होगा। लेकिन भारतीय टीम के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी वीरेंद्र Sehwag ने बड़ी आसानी से बता दिया कि वो किन ग्यारह खिलाड़ियों को न्यूजीलैंड के खिलाफ इस अहम मुकाबले में खेलता हुआ देखना चाहेंगे, जिसमें ऐसे ऐसे खिलाड़ी शामिल हैं जो अपने दमदार प्रदर्शन से न्यूजीलैंड की टीम के धज्जियां उड़ाकर रख देंगे। दोस्तों, बता दें वीरेंद्र Sehwag के द्वारा चुनी गई भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार से है। टीम की सलामी बल्लेबाजी का दारोमदार rohit Sharma और के एल राहुल को ही सौंपना चाहिए, क्योंकि इन दोनों ने पहले भी कई बार शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके भारतीय टीम को कई अन्य मुकाबलों में जीत दिलाई है। वहीं दोनों ने साथ मिलकर जबरदस्त बल्लेबाजी करके कई रिकॉर्ड भी अपने नाम किए हैं, क्योंकि इन दोनों बल्लेबाजों का आपसी तालमेल काफी ज्यादा शानदार है। इसलिए ये दोनों बल्लेबाज एक दूसरे पर काफी ज्यादा साथ देते हैं और भारत का सलामी बल्लेबाजी का दारोमदार भी बेहद खूबसूरती से संभाल सकते हैं। वहीं दोस्तों, तीसरे नंबर पर तो भारतीय टीम के कप्तान virat kohli खेलते हुए ही नजर आएंगे, जिन्होंने अभी पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए मुकाबले में तो शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन किया ही था। वहीं टी वर्ल्ड कप में virat kohli का प्रदर्शन सबसे ज्यादा बेहतरीन रहा है। वहीं चौथे नंबर पर ईशान किशन को खेलने का मौका दिया जाना चाहिए, क्योंकि ईशान किशन एक ऐसा खिलाड़ी है जो बड़े मुकाबलों में शानदार खेल का प्रदर्शन करने की क्षमता रखता है। क्योंकि ईशान किशन ने पहले भी इसे कई बार करके दिखाया हुआ है, इसलिए उन्हें पूरा यकीन है कि अगर न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए मुकाबले में ईशान किशन को खेलने का मौका दिया जाए तो वो शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके भारतीय टीम की जीत में अहम योगदान दे सकेंगे। वहीं पांचवें नंबर पर भारतीय टीम के विस्फोटक विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को खेलना चाहिए, क्योंकि उनसे बेहतर विकेटकीपर और बल्लेबाज भारतीय टीम को अभी नहीं मिल सकता है। वहीं हार्दिक पांड्या को एक बार फिर मौका देना चाहिए छठे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए, क्योंकि हार्दिक पांड्या भले ही हालिया समय में शानदार फॉर्म से नहीं गुजर रहे हों, लेकिन उनके पास क्षमता है बड़े बड़े शॉट खेलने की और वो अंतिम ओवरों में शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके भारतीय टीम को जीत हासिल कराने और एक बड़े स्कोर तक ले जाने में अहम योगदान देने में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। और वहीं अब तो उन्होंने गेंदबाजी करना भी शुरू कर दिया है, इसलिए हार्दिक पांड्या से बेहतरीन विकल्प भारतीय टीम के पास और कोई नहीं होगा। वहीं उसके बाद सातवें नंबर पर रविंद्र जडेजा जैसा हरफन मौला खिलाड़ी खेलना चाहिए, क्योंकि रविंद्र जडेजा ने तो कई बार ये साबित कर दिया है कि उनसे बेहतरीन ऑलराउंडर खिलाड़ी पूरे विश्व में कोई नहीं है, इसलिए रविंद्र जडेजा तो हर हाल में ये मुकाबला खेलने ही चाहिए। वहीं उनके बाद स्पिन गेंदबाजी का दारोमदार रविचंद्र अश्विन को देना चाहिए, क्योंकि रविचंद्र अश्विन भारतीय टीम के सबसे अनुभवी गेंदबाज हैं, जिन्होंने कई बार भारतीय टीम को अपने फिरकी गेंदबाजी से जीत हासिल कराई है, इसलिए उन्हें इस मुकाबले में खेलने का मौका देना चाहिए। वहीं तेज गेंदबाजी की अगर बात की जाए तो शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी, इन तीनों गेंदबाजों पर भारतीय टीम की तेज गेंदबाजी का सारा दारोमदार इन्हीं के कंधों पर होगा। लेकिन दोस्तों, Sehwag के द्वारा चुनी गई ये प्लेइंग इलेवन को देखकर आप सभी को क्या लगता है, क्या इन खिलाड़ियों में न्यूजीलैंड की टीम को हराने की क्षमता है या नहीं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।